दिभ्य बचन सत्य बचन अमर बचन जीवीर बचन सै दबामा बरीन अबामा बगर निरिजा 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 दिब्य बचन, सब्दे बचन, अमर बचन, दिब्य बचन, दिब्य बचन, दिब्य बचन प्रभु कृष्ट में प्रिये भाई और बहनों, सब कुछ येशू हमारे प्रभु येशु कृष्ट की कृपा, इश्वर का प्रेम तता पवित्रा अत्मा का आशिर्षवाद हीवं कृपा आप सबों को हर पल हर शन मिलते रहे प्रभु कृष्ट में प्रिये भाई और बहनों, आज हम मनन चंतन करते हैं इब्राणियों के नाम संदपावलुस के पत्र अधियाए घ्यारवा के येक में संदपावलुस कहते हैं, विश्वास उन बातों की स्तिर्व प्रतिक्षा है, जिनकी हम आशा करती हैं और उन वस्तिवों के अस्तित्व के विशे में धिरड़ दाहना है, जिने हम नहीं देखते हैं संदपावलुस विश्वास का व्याक्या इन वचनों की द्वारा करते हैं ये व्याक्या हम हमारे विश्वास के पिताज जो पुराने विदान में हम लोग देखते हैं, इब्राहिम इनके उपर ये ठीक भैटता है उत्पत्ति ग्रंद अधियाई पंदर वाक्य छे जिसमें इश्वर स्वयम इसका शाक्षि देते हैं पिताइश्वर इब्राहिम के विश्वास को देखकर पिताइश्वर स्वयम इब्राहिम को धार्मिक मानते हैं इसे हम उत्पत्ति ग्रंद अध्याई पंद्र वाक्य छे में देखते हैं, आबरहाम ने इश्वर में विश्वास किया और इस कारण प्रभू ने उसे धार्मिक माना। ये क्यूं, ये घटना क्यों घटित हुआ है, इसके ठीक एक वाक्य पहले गर्म देखते हैं, अध्याई पंद्र वाक्य पांच में अगर्म देखें, पिता इश्वर इबरहाईम को अपने घर के बहर बुलाते हैं, बुलाकर उनसे वार्तलाब करते हैं और कहते हैं, इस प्र उसने उससे ये भी कहा तुम्हारी संतती इतनी ही बड़ी होगी प्रभु कृष्ण प्रियबाय और बरनो जब पिता परमेश्वर इबराहिम से इस प्रकार की वारतलाब करते हैं उस समय उनकी उम्र उनकी आयू एक सो साल लगबग हो चुका था और जबकि उनकी पतनी सारा एक भांजती और फिर भी पिता इश्वर के इन वचनों पर इबराहिम विश्वास करती है इसलिए संदु पाउलूस इस घटना को रोमियों को लिखते हुए अपने पत्र के अधियाई चार वाक्य बीस और इकती इकीस में संदु पाउलूस कहते है तो भी उनका विश्वास विचलित नहीं हुआ उन्हें इश्वर की प्रतिक्या पर संदेह नहीं हुआ बलकि उन्होंने अपने इश्वास की दृड़ता द्वारा इश्वर का सम्मान किया उन्हें पक्का विश्वासता कि इश्वर ने जिस बात की प्रतिक्या की है वह उसे पूरा करने में समर्त है इसलिए पिता परमेश्वर नभी इबराहिम को धार्मिक मानते हैं क्योंकि उन्हों ने पिता इश्वर के उन वचनों पर पूर्ण विश्वास किया और इसे ही इबरानियों के लिखते हुए संदु पावलुस अधिया एग्यार अवाकिय एक में जिसे हमने सुरुवात में देखा कि विश्वास उन बातों की इस्तिर प्रतिक्षा है जिनकी हम आशा करते हैं और उन वस्तुओं के अस्तित्व के विशे में धिर्ड़दारना है जिने हम नहीं देखते जब प्रभी एसुक्रिष्ट के पुनृत्तान के बात जब प्रभी एसुक्रिष्ट उनके सारे शिश्यों को जो बंद कमरे में बैटे थे उनको अपना दर्शन दिया जब संदु तॉमस वहां उनके बीच में नहीं था जब संदु तॉमस जब वापस आते हैं बाकी शिश्यों उनसे कहते हैं हमने प्रभुवर को देखा है वो जीव उटे हैं संदु तॉमस विश्वास नहीं करते जब उसके बाद जब प्रभी एसिक्रिष्ट अपने शिश्यों को अपना धर्शन देते हैं जब सम्तॉमस उनके बीच वह समय वहाँ पर ता तब प्रभी एसिक्रिष्थ संथॉमस को अपने पास बलाते है ये देखो मेरे हाथ और अपना उंगली यहां रखो ये देखो मेरा बहल, इसमें अपने हाथ डालो, आ विश्वास नहीं बलकि विश्वासी बनो आज इस वचन द्वारा प्रबू हम सबों को बुलाते हैं उनके हर एक वचन पर, हर एक कतन पर विश्वास करने के लिए वो विश्वास हमें अपने भाई बेनों के साथ पूर्ण रूप से करना है, अगर इश्वर पे विश्वास करना है, अपने भाई बेनों पर, अपने रिस्दारों पर, अपने प्रियजनों पर हमें पूर्ण विश्वास करना है, तबी हम इश्वर के विश्वास में हम आग बढ़ सकते हैं अगर इसका एक जलक हम देख सकते हैं इबरानियों को लिखते हुए ये अदियाई दस वाकिय तेईस में संदु पॉलुस पुन कहते हैं हम अपने बरोसे का साक्ष देने में अटल येवं दिर्ड बने रहें क्योंकि जिसने हमें वचन दिया है वह सत्य प्रति किया है और इस बात पर हम पुराने विदान में पुन हम देख सकते हैं अयूब के जीवन को अयूब एक अमीर विक्ती उनके साथ बहुत कुछ जमिन जायदाद बहुत चीजें थे पूरे कुछ हाल परिवार था उनका सब लोग मिल जुलकर पूर्ण रूप से प्रेम से रहते थे लेकिन उनके जीवन में भी इश्वर एक प्रलोबन बेजते हैं उनके हर एक चीज को पिता इश्वर सहितान के हाथ में दे देते हैं अयूप के परिक्षा लेने के लिए लेकिन पिता प्रमैश्वर विश्वास करते हैं सहितान से कहते हैं तुम कुछ भी करो लेकिन अयूप मुझे न कराएगा नहीं और यही होता है अयूप कभी विचलित नहीं हुआ वो कभी इश्वर के विश्वास से, इश्वर के प्रेम से, इश्वर के बरोसे से बाहर नहीं गया वो अपने विश्वास को दृड़ बना रखा इश्वर के उपर और उसका फल हम देखते हैं, अयूब, पुनह, वो जो भी वो उनसे चीन लिया गया था वो सब कुछ को वापस पा लेता है, प्रवकृष्वे प्रिया भाई और बेहनों, आज इश्वर हम सबों को भुलाते हैं, आमंदृत करते हैं, ताकि हम अपने विश्वास को टटो लें, अपने विश्वास को देखें, अपने बरे से को देखें, हम कितना बरोसा रखते हैं इश्वर पर हम कितना हम अपने इच्चा को प्रकट करते हुए इश्वर से आशिर्वाद पाते हैं क्योंकि विश्वास जहां पर है जहां पर बरोसा है वहीं पर हम इच्चा को हम बाहर निकाल कर रख सकते हैं क्योंकि हम उस वक्ती पर हम पूर्ण विश्वास करती हैं आज इसी विश्वास में बढ़ने के लिए पिता परमीश्वर प्रभी ये सुक्रिस्त पावनात्मा हम सबों को निमंदरन देते हैं बुलाते हैं और इस विश्वास में अगर हम आगे बढ़ना है इस विश्वास में अगर हम जीना है हमको आगे बढ़ते हुए प्रभु के नजदे की जाना है संद याकूब हमें एक रास्ता बताते हैं अपने पत्र अध्याए दो वाक्य सत्रा में कहते हैं कर्म के अभाव में विश्वास पून रूप से निर्जीव होता है संद याकूब कहते हैं अगर हमें इश्वर के विश्वास में आगे बढ़ना है तो हमें उसके लिए कार्य भी करना है अपने कर्म भी अपने विश्वास की साथ साथ आगे बढ़ना है क्योंकि प्रभी एसुक्रीस्त अपने शिश्यों के साथ रहते समय अपने शिश्यों को एक पाठ पढ़ाया था जिसे हम संदमत्ति के सुसमाचार अध्याई सत्र वाकिय बीस में देखते हैं प्रभू कहते हैं यदी तुमारा विश्वास राय के दाने के बराबर भी हो तो तुम इस पहाड से कहो यहां से वहां तक हट जा तो यह हट जाएगा और तुमारे लिए कुछ भी असंभव नहीं होगा और उसके बाद प्रभू कहते हैं प्रार्तना तता उप्वास के सिवा यह विश्वास को हम अपने अंदर लेकर नहीं आ सकते हैं प्रार्तना यानि अपने आपको प्रभू के साथ जोड़ना उप्वास यानि परिक्ष्रम करना अपने आपको निर्दोष बना कर रखना इश्वर के हर एक नियम को पालन करना इश्वर के हर एक वचन को अपने जीवन के आदार बना कर जीना हर एक वक्ति को अपना मानना हर एक व्यक्ति में इश्वर को खोजना हर एक व्यक्ति में इश्वर को पैचान कर एक दूसरे को आदर सम्मान करना जब इस प्रकार की कार्ये में जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम अपने आपको इश्वर की नज़दिक पाते हैं ना केवल नज़दिक पाते हैं और इश्वर हमारे हर एक व्यक्ति के हिर्दे में आकर बसते हैं क्योंकि प्रभु कहते हैं जो मेरे नाम पर सुर्किक पिता से जो कुछ मांगेगा मैं उन्हें उसे अवश्य प्रदान करूँगा अगर उसे पाना है हमें इश्वर पर पूर्ण बरोसा रखना है इश्वर के नियमों को पालन करना है इश्वर के वचन पर आगे बढ़ना है इसे ही विश्वास के पिता इब्राहिम अपने जीवन में पालन किया इसे ही नभी अयूब अपने जीवन में पालन किया कभी इश्वर के विरूद नहीं गए कभी इश्वर से अपने मूँ नहीं मोडे इश्वर के इस द्वारा सिकाए हुए मार्ग पर ही वे आगे बढ़ते रहे इसी वज़े से पिता इश्वर नभी इबराहिम को धार्मिक मानते है इसी लिए पिता परमेश्वर हर पल हर शन नभी इबराहिम के साथ रहे इसी वज़े से अयूब को पिता इश्वर ने आश्रवाद दिया आज वही आश्रवाद को वही किर्पा को पिता परमेश्वर आज हम सबों को देना चाहते हैं ये हमारे उपर निर्बर रख करता है कि हम उसे पाने के लिए हम अपने आपको कितना योग्य बनाते हैं अपने आपको हम कितना इश्वर के नजदी की पाने की कोशिश करते हैं ये हम हर येक वक्ति के उपर निर्बर करता है कि हम अपने आपको कितना हम निर्बल निर्दोश बना कर रखने की कोशिश करते हैं इसलिए प्रभु कृस्त में प्रिय भाई और भेनों आईए हम अपने आपको इश्वर के हवाले समर्पित करें इश्वर के चर्णों पर अपने आपको समर्पित करें उनसे आशिश वं कृपा मांगे ताकि हम इश्वर के प्रिय बन पाए इश्वर हमारे अंदर आकर बसे ताकि हम इश्वर महें हो सके और एक दूसरे को हम इश्वर के आशिरवाद बनकर हम जीवन में आगे बढ़ते रखे इश्वर हम सबों को अपने कृपा से भर दे आमेन झाल झाल झाल